हार किया गंदा डर, जीत किया गंदा।
आज आप सबने देखा कि जिस तरह से हमारे ट्रेड और इंडस्ट्री के साथी शॉर्ट नोटिस पे, जैसा दिनेश जी ने कहा, वो हमारे बीच सारे आ गए हैं, तो ये दर्शाता है कि इनका विश्वास हमारे प्रति और भारतीय जनता पार्टी के प्रति बहुत है। और मैं अपने सभी साथियों को आश्वस्त करना चाहता हूं कि जैसा आज का समय है, हमारी अरेस्टवाइल स्टेट जो आजकल एक केंद्र शासित प्रदेश है, वहाँ पे इंडस्ट्री और ट्रेड एक ट्रांजिशन फेज़ में है। और जैसा आप सब जानते हैं कि हमारे यहाँ पे नई इंडस्ट्रियल पॉलिसी आई है, उसके बावजूद आपने देखा होगा किन्हीं वजहों के कारण जितनी इंडस्ट्रियलाइजेशन यहाँ हमारे होनी चाहिए उतनी नहीं हो पा रही है। तो मैं अपने सभी साथियों के साथ इनको भी आश्वस्त करता हूँ और इनके सहयोग की भी उम्मीद करता हूँ कि ये जिस तरह से पहले भी मेरे साथ रहे हैं, उसी तरह हम अपने ट्रेड और इंडस्ट्री की किस तरह से सेवा कर सकते हैं और पूरे देश के साथ एक यूनिफिकेशन का काम कर सकते हैं कि पूरा देश आज जम्मू कश्मीर की ओर देख रहा है। हमारी अर्थव्यवस्था को अगर आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने संभाल के रखा है तो उसमें कहीं ना कहीं व्यापारी वर्ग का भी एक बहुत बड़ा योगदान है, हमारे ट्रेड एंड इंडस्ट्री का बहुत बड़ा योगदान है। तो ज़्यादा ना कहते हुए मैं आप सभी साथियों को आश्वस्त भी करना चाहता हूं और जो जिम्मेवारी हमें आज पार्टी ने दी है, मैं हमारे अध्यक्ष श्री रविंद्र रैना जी का और संगठन मंत्री श्री अशोक कौल जी का भी धन्यवाद करना चाहता हूं कि उन्होंने जो ये जिम्मेवारी हमें दी है, हम प्रयास करेंगे कि अपने साथियों को साथ लेके हम सही मायने में जो इंडस्ट्रियलाइजेशन की बात हो रही है, ताकि हमारे जो यहाँ के लोकल लोग हैं, वो जम्मू के हों, कश्मीर के हों, हमारे बच्चे उन इंडस्ट्री में अपनी एंटरप्रेन्योर स्किल्स दिखा सकें, उनको वहाँ पे एम्प्लॉयमेंट मिल सके। इन सभी शोबों में हम मिलके काम करेंगे। इन्हीं शब्दों के साथ मेरे अपने यहाँ पे जितने भी साथी आए हैं, मैं उनका तहे दिल से धन्यवाद करता हूँ।
टेक वन अब आपके WhatsApp पर। WhatsApp करिए हाय 9728253663 पर।